जेहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो आपकी 36 गड़ में 16 अधिशक की भरती आई है तो उसका जो सलेवस है उसको आप कहां से पढ़ेंगे कौन-कौन सी बुक्स आपको पढ़नी चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए साथ ही जो बिल वाला आइकन होता है वो जरूर दबाईएगा ताकि जब भी हम वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे तो आए श्टार करते हैं दोस्तों अगर हम बात करें आपकी जो विकेंसी आई है 36 गड़ में चात्रावास अधिश्चक की ठेक है आपके इसके फॉम पिलब चल रहे हैं और फॉम आपके 31 मार्च 2024 तक इसके फॉम भरी जाएंगे तो आप लोग अगर भी फॉम नहीं बने हैं तो आप लोग जल्दी से जल्दी इसका फॉम भर लीजिएगा लाश्ट के दिनों का आप लोग इंतजार ना करें मेरी यही जवाह रहेगी क्योंकि आखरी के चार पास दिनों में सर्वर काम नहीं करता जिसके कारण आप हॉम फिलब नहीं कर पाते हैं ठीक है तो इस वेकेंसी के बारे में कम्प्लीट डीटेल में वीडियो क्या आपकी इलिजिविल्टी क्राइड एरिया है क्या आपका सिलिक्शन प्रोसीज़र है क्या सलिवपस है यानि कि क्या आपकी आयूसीमा है कम्प्लीट जनकार्ँ वाला वीडियो बना दिया गया है और एक वीडिव डिटेल में सलिवपस वाला बनायी है तो या तो आप चैनल पर डारेक्ट जाके देख सकते हैं या तो डिस्क्रिप्सर में लिंक हमें गाएगी आप वहां से भी देख सकते हैं ठीक है तो यह 300 पदों पर आपकी भड़ती है आपके फॉम फिलप चल रहे हैं फॉम फिलप आप लोग कर लीजिएगा ठीक है हम बात करते हैं बूकलिष्ट के बारे में तो जो आपका सलिबस दिया गया है उसमें 100 क्योशन आएंगे 100 नंबर के लिए एक क्योशन आपका यहापर एक नंबर का यहाँ पर रहेगा ठीक है सलिबस में आपकी कम्प्यूटर है हिंदी है इंग्लीज है मैट्स है इंडिया का जीके है करिंट अपेर है 36 गड़ का जीके है और बालुमनोग ज्यान है ठीक है और आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादर गई इंपोर्टेंट टॉपिक है वो कम्प्यूटर है ऐसा है इसलिए है क्योंकि इसमें आपको minimum 50% marks score करना होगा अगर आप इसमें से 15 में से कम नंबर लाते हैं आपका 30 नंबर का paper है लेकिन अगर आप 15 से कम नंबर लाए तो आप बाहर हो जाएंगे भले आपका ये जो टॉपिक है ये बाकी वाला इसमें भले आपने पूरा पूरा score किया हो लेकिन अगर आपका इसमें 15 से कम है तो आप बाहर हो जाएंगे ठीक है इसमें कम से कम 15 तो आए ही आए और आपको जानकर खुसी होगी कि computer scoring topic भी है आप इसमें अच्छा score भी कर सकते हैं 25-26 नंबर आप इसमें असानी से ला सकते हैं अगर आप धंग से पढ़ाई कर लिए तो ठीक है तो बात करते हैं भूग रिष्ट की बारे में तो computer के लिए आपकी भूग आती है अरिहंत की ठीक है या तो आप अरिहंत की भूग ले ल आप computer के भूग ले लेजिए बहुत पत्री होती है मुश्किल से 50 पेज होंगे उसमें आपको पढ़ने के लिए अयत वारी तो और पत्री है ठीक है तो आप अगर आप उसको पढ़ लेते हैं और उसमें mcqs भी हैं आप उनको बना लेजिए आप 2-3 बार भूग पढ़ ल लेने की वरत नहीं है क्योंकि पांच में चार विश्चन तो आप सही कर रही लेंगे ठीक है लेकिन अगर आप पढ़ना चाहें तो आप Lucent की भूग ले सकते हैं हिंदी के लिए और इंग्लिस के लिए इंग्लिस के लिए कई सारे बूग हैं जैसे कि माल लिए हम बात करते लिए Lucent की ठीक है इसके रवान फेल की नीटू मैम की बूग आती है ठीक है तो इस प्लकर करहें सारे बूग आती है लेकिन आपको केवाल एक बूग लेना है और अगर ध्यानर रखे अगर आपके पास कोई और और बूग है जिससे आप पढ़ने हैं पहले से तो आपको व मैंट्स की बात करें मैंट्स इसमें दूसरा सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट टॉपिक है और ज्यादा स्कोरिंग भी है 25 नमबर का ठीक है तो मैंट्स के का करेंगे आप पता है या तो आप क्या करें टॉपिक वाइज जैसे माल ली आएक आपको पढ़ना है प्रॉफिट ल कवर की क्युश्चिन करेंगे उसके कॉंसक्त सीखेंगे ठीक है और अगर आप बुक लेना चाहते हैं तो भुक आप ले लीड़े है किस की,----- और upfront बहाँ लिए भी आप ध्यान रखेंगे ठीक है दोने लोग आपको नहीं लेनी है केवल एक भूख लेना है और उसका multiple time division करना है मैत का detail में सलिवस बता जिया गया है कि ये ये topic पूछे आएंगे तो आपको केवल उनी topic को पढ़ना है सारे topic आपको पढ़ने की जुरुत नहीं है जो topics उसमें लिखे हुए हैं वही आपको पढ़ने है और कुछ नहीं पढ़ना है हम बात करते हैं इंडिया घजी के इसके लिए सबसे बहतरी राम बार बुक जो मानी जाती है वो है लुसेंड की ठीक है लुसेंड की जो जीके के बुक आती है उसको आप पढ़ेंगे और जड़ा मोटी भी नहीं है और आसानी से उसको आप पढ़ भी सकते हैं अगर आप चाहें तो हलांकि उस लुक को अगर सो लोग खरीते हैं तो मुश्किल से मौन लिजे कि 10 से 20 लोगी ही उसको पढ़ते हैं मुझे ऐसा रखता है क्योंकि गुमुक ऐसे लिखी ही गई है कि उसको सब लोग नहीं पढ़ सकते हैं ठीक है तो आप लुसेपी के भुख ले सकते हैं उसको आप पढ़िए अगर आप पढ़ लेते हैं तो पंदरा में से साथाथ क्योशन तो बना ही लेगे देखिए जी के ऐसा टॉपिक है जिसमें पंदरा में पंदरा बनाना बहुत ही मुस्किल है जो एक्स्ट्राइडिनरी बच्चा होगा न वही बना पाएगा और साथ वो भी ना बना पाए ठीक है तो अगर साथाथ नंबर आप इसमें ला लेते हैं तो बहुत अच्छा इसको रमाना जाए है ठीक है यूटूब से ही आप इसकी तैयारी कर सकते है current appears की ठीक है तो इसके लिए आप क्या लिहान में रखके बनाई गई है ठीक है और आपका जो वेटे जो पांच नमबर है और पांच नमबर के लिए आप उतनी मोटी बुख पढ़ें मुझे ठीक नहीं लग रहे ठीक है तो आप कोई भी एक पतली से पतली बुख लेके पढ़ सकते हैं जो भी आपके पास है उसको ठीक है और अगर आप हरी राम पटल सा की बुख पढ़ना चाहते हैं तो वो भी बहुत अच्छे बुख है आप उसको भी पढ़ सकते हैं अगर आपको पास टाइम है तो ठीक है हम बात करते हैं बाल मनुव विज्ञान के लिए तो इसके लिए न आप अगर आप यूटूब का साहरा लेंगे तो आप जल्दी और अच्छे से कवर कर सकते हैं यूटूब और वेबसाइट्स वहां से आप क्योश्टन मी बना सकते हैं जो इनके प्रीक्री से क्योश्टन पुछे जाते हैं बाल मनोगे फिग्यान के उनको आप सुल्द कीजिए उनके आप MZQS बनाइए उनको आप पढ़िए तो उससे आप आसानी से क्लियर कर सकते हैं जल्दी से जल्दी ठीक है तो ये आप का जो सलेवस है उसको कहां से पढ़ना है इसके बारे में एक छोटे असा वीडियो था आपको समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो पहुंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा साथ ही बेर बाला जो आइकन है वो भी जरूर दबाईए ताकि याने वाले वीडियो करोंटे प्रेकेस आप तक सबसे पहले पहुंचे और साथ ही अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं ठीक है धन्यवाद